chashhm e num। मोहब्बत छोड़ दी हमने, ये तुमसे कह दिया किसने कि तुम बिन रह नहीं सकते, ये दुख हम सह नहीं सकते। चलो हम मान लेते हैं कि तेरे बिन बहुत रोए, कई रातें नहीं सोए, मगर अफसोस है जाना कि अब के तुम जो लौटोगे हमें तब्दील पाओगे। अगर ये पूछना चाहो कि ऐसा क्यों किया हमने, तो सुन लो गौर से जाना, पुरानी एक रिवायत तंग आकर तोड़ दी हमने, मोहब्बत छोड़ दी हमने, मोहब्बत छोड़ दी हमने। आज का दिन उसकी ज़िंदगियों में खुशियाँ लेकर आया था। डबल सेलिब्रेशन का दिन था आज। ज़िंदगी की ये दो साल कैसे गुजरे पता ही ना चला, लेकिन इन दो सालों में उसने बहुत जद्दोजहद की थी। इन दो सालों का एक एक लम्हा उसने अपने मुस्तकबिल के लिए वक्फ किया था। मसरूफियत बहुत थी, पढ़ाई जारी रखना, जिम में कुछ वक्त गुजारना, ट्रेनिंग की सख्तियाँ झेलना और साथ साथ मार्शल आर्ट्स की क्लासेस लेना। दिन रात एक करने के बाद बिल आखिर आज उसे ब्लैक बेल्ट होल्डर की डिग्री मिल गई थी और दूसरी कमांडोज के लिए चुन SSG। खुशखबरी ये थी कि उसका जज्बा, उसका हौसला और जुर्रतमंदी देखकर उसे लिया गया था। बेशक ज़िंदगी भी आसान नहीं हुई थी, लेकिन ये दो बड़ी कामयाबी थी जिनको पाकर उसका चेहरा तमतमा रहा था। Black belt holder, martial arts और जूडो कराटे की तरह ये भी एक ट्रेनिंग है। डिग्री लेने के बाद वो चमकती निगाहों से जमशेद रब्बानी और उनकी शरीक हयात की तरफ आया। आयला जमशेद रब्बानी ने उसकी पेशानी चूमकर उसको मुबारकबाद दी। इसके बाद जमशेद रब्बानी ने उसे गले से लगाया। बहुत मुबारक हो मेरे यार, मेरा सीना चौड़ा कर दिया आज तुमने। जमशेद रब्बानी की आंखों में खुशी से आंसू आने लगे थे। दो साल पहले उन्होंने इब्तिहाज के बारे में, उसके मुस्तकबिल के बारे में जो फैसला किया था, बिलाशुबा वो फैसला दुरुस्त था। इब्तिहाज ने उन्हें ज़िंदगी के किसी मुकाम पर भी मायूस नहीं किया था। उनकी उम्मीद से बढ़कर उसने मेहनत की थी और वो अच्छी तरह जानता था कि अगर जमशेद रब्बानी ना होते तो वो कभी इस मुकाम पर ना पहुंचता। उसने दिली तौर पर इन दो मियाँ बीवी को अपने माँ बाप मान लिया था। इनकी औलाद की कमी पूरी की थी और सगी औलाद से भी बढ़कर उन्हें इज्जत देता था। उसे अपनी माँ की कही इस बात पर यकीन आ चुका था कि अल्लाह कभी किसी के साथ नाइंसाफ़ी नहीं करता। इसके हर मामले में मसलहत छुपी होती है और अगर ज़िंदगी में कभी सारे दरवाज़े बंद होने लगें तो ये यकीन रखो कि वो रब कोई ना कोई नया दरवाज़ा ज़रूर करेगा।
इसकी ज़िंदगी में भी इसके रब ने हर जगह, हर मोड़ पर इसकी मदद के लिए किसी न किसी को भेजा था। सब आपकी वजह से ही है सर, वरना मैं कहाँ इस काबिल था। वो उन्हें आज भी सर कहकर ही बुलाता, जबकि आयला बेगम के इसरार पर उन्हें माँ जी ही कहता था। तुम्हारी मेहनत है भाई, मुझे तो बस इस पाक परवरदिगार ने वसीला बनाया है। जमशेद रब्बानी ने उसकी पुश्त थपकी। इब्तिहाज फ़कत मुस्कुरा दिया। तकरीब का इख्तिताम हो चुका था। वो सब गाड़ी में बैठ रहे थे। अब अच्छा फैयाज़, जमशेद रब्बानी के दोस्त से बात हुई थी मेरी कुछ देर पहले। उसने बताया है मुझे कि अगले हफ्ते से फिर तुम्हारी ट्रेनिंग स्टार्ट हो रही है। तीन माह की ट्रेनिंग होगी तुम्हारी और ट्रेनिंग इस्लामाबाद में है। तो कोई ज़रूरी काम है तो इसी हफ्ते में निपटा लो। नेक्स्ट फ्राइडे तुम यहाँ से रवाना हो जाओगे। जमशेद रब्बानी ने गाड़ी ड्राइव करते हुए उसे इन्फॉर्म किया था। इब्तिहाज ने हल्का सा सर इस बात में हिलाया। उसकी नज़रें बाहर गुजरते मनाजिर पर थीं, लेकिन जहन में वो आइंदा ज़िंदगी का लाहे अमल तैयार कर रहा था। कमाल है, इतनी बेवकूफ़ है ये लड़की, खुद अपने पाँव पर कुल्हाड़ी मारने जा रही है। मिर्ज़ा जमाल अफंदी असद शराजी के सामने बैठे थे। सिगार सुलगाते हुए उनकी बात सुनी तो हैरान हुए बगैर ना रह सके। इनकी बात पर असद शराजी ने कहका लगाया। अभी वो जानती नहीं है ना कि शादी के बाद उसके साथ होने क्या वाला है, तभी ऐसा कर रही है। शादी के बाद देखना सारी अकल ठिकाने आ जाएगी उसकी। लेकिन मुझे ये बात समझ नहीं आई कि वो आखिर राजा से इतनी खार क्यों खाती है। अच्छा भला बंदा है वो, अपने काम से काम रखने वाला। असद शराजी के लहजे में उलझन सी थी। अरे छोड़ो यार, जो भी मसला है उनका, हमें क्या, हमें तो खुद से मतलब है ना। वो लड़की खुद हमारे जाल में फंसने को तैयार है तो हमें और क्या चाहिए। अच्छा है, निकाह हो जाएगा, रिश्तेदारी भी पक्की हो जाएगी और उसकी तरफ से कोई टेंशन भी ना होगी। आज इतवार है ना, तो ऐसा करते हैं कि इसी जुम्मे को निकाह रख लेते हैं। नेक्स्ट संडे हमें वापस भी जाना है। मिर्ज़ा जमाल आफंदी ने मिनटों में प्रोग्राम तरबियत दिया। असद शराजी ने भी कुछ सोचते हुए इस बात में सर हिलाया। रात ग्यारह बजे के करीब वो अपने कमरे में लैपटॉप पर कुछ काम कर रहा था, जब शिद्दत से कॉफ़ी की तलब हुई। वैसे भी उसका काम मुकम्मल हो चुका था। उसने लैपटॉप ऑफ करके महफूज जगह पर रखा और कॉफ़ी बनाने के लिए किचन का रुख किया। वो किचन के दरवाजे पर था जब किचन में मौजूद अबिया की पुश्त दिखाई थी।
एक लम्हे को उसके कदम जंजीर हुए। समझ में नहीं आया कि आगे बढ़े या वापस लौट जाए। ना जाने आज उसे देखकर अबिहा कैसा रिएक्ट करे। इस दिन से अबिहा का उसका सामना नहीं हुआ था, या शायद वो दानिस्ता तौर पर ही उसके सामने नहीं आती थी। राजा एक बार खुलकर उससे बात करना चाहता था, लेकिन अपने कुछ कामों में मसरूफ़ होने के बायस उसे भी वक्त ना मिल सका। चंद लम्हे कुछ सोचकर वो आगे बढ़ा। अबिहा मिनरल वाटर की बोतल पकड़े गिलास में पानी उंडेल रही थी। शायद पानी की प्यास उसे किचन तक खींच लाई थी। वो बोतल बंद करके फ्रिज में रखने को मुड़ी जब निगाह अंदर दाखिल होते राजा पर पड़ी। एक लम्हे के लिए उसके हाथ साकत हुए। इतने दिन बाद उसे देखकर गोया आंखों को करार आया था, लेकिन अगले ही पल उसके चेहरे पर सख्ती छा गई। बोतल पटकने के से अंदाज में रखकर उसने जोर से फ्रिज का दरवाज़ा बंद किया, जैसे राजा को ये जताने की कोशिश की थी कि उसकी आमद उसे बिल्कुल अच्छी नहीं लगी। राजा चुपचाप आगे बढ़ा, कॉफ़ी का जार कैबिनेट से निकाला और अपने लिए कॉफ़ी बनाने लगा। कुन अखिए से वो अबिहा को भी देख रहा था, जो अब किचन में लगी मेज़ पर बैठी पानी पी रही थी। गिलास खाली करके उसने मेज़ पर रखा और जाने को पलटी, जब राजा एकदम उसके सामने आया। मुझे कुछ बात करनी है आपसे, कहकर उसकी आंखों में देखा जिनमें से चिंगारियां फूट रही थीं, गोया उसे जलाकर भस्म कर देने का इरादा हो। लेकिन मुझे तुमसे कोई बात नहीं करनी, हटो रास्ते से। वो धीमी मगर जहर आलूद आवाज़ में बोली थी। अबिहा, हर वक्त अपनी मनमानी नहीं करनी चाहिए। आपने जो देखा वो आधा सच है। अपने दिमाग को इस्तेमाल करके खुद साख्ता सोचों में घिरकर कोई फैसला मत किया कीजिए। पहले मेरी तरफ की कहानी भी सुन लीजिए। अगर फिर भी मैं कसूरवार हुआ तो जो सज़ा देना चाहें वो दे सकती हैं। राजा का लहजा हमेशा की तरह एहतराम लिए हुए था। अबिहा ने कहर आलूद नज़र उस पर डाली। क्या सुनाओगे तुम? फिर से कोई झूठी मन घड़त कहानी, ताकि फिर से मुझे अपने जाल में फंसा सको, खुद को सही साबित कर सको, मेरी हमदर्दी हासिल कर सको। अगर ऐसा सोचते हो ना तो तुम गलत हो, बिल्कुल गलत। इस बार मैं तुमसे धोखा नहीं खाऊंगी। उंगली उठाए चबा चबा कर कहा गया था और उसके लहजे में मौजूद राजा के लिए नफरत। राजा दंग सा रह गया।
इतना जहर भर दिया गया है आपके दिल में मेरे लिए कि आप मेरी कोई बात सुनने को ही तैयार नहीं है। इतनी नफ़रत कहाँ से आ गई हमारे दरमियान अबिहा? क्या ये नफ़रत आपकी मोहब्बत से ज़्यादा शिद्दत रखती है? खुदारा, दिल में नए उजागर होने वाले मोहब्बत को, मोहब्बत के एहसास को इस नफ़रत की शिद्दत से ठेस मत पहुंचाइए। राजा दुख भरी निगाहों से उसे देखे गया। ना जाने क्यों इस लड़की के सामने उसे बिल्कुल गुस्सा नहीं आता था। गुस्सा करना भी चाहे तब भी नहीं। उससे बात करते हुए उसे हमेशा लगता जैसे वो अट्ठारह साल पहले वाली एंजल से बात कर रहा है, जिसकी आंखों में मासूमियत का एक जहान आबाद होता था। मोहब्बत? वैसे कमाल की अदाकार हो तुम, क्या खूब ढोंग रचाया था मोहब्बत का। लेकिन अफसोस, इस बार तुम मोहब्बत को अपना हथियार बनाकर भी ये गेम नहीं जीत पाए, क्योंकि इस बार मैं तुम्हारी असलियत बहुत अच्छे से जान गई हूँ। और किस मोहब्बत की बात करते हो तुम? वो मोहब्बत तो कब की मर गई। तुम्हें क्या लगता था मैं मोहब्बत के जाल में फंस जाऊंगी, तुम्हारे बगैर जी नहीं पाऊंगी और आखिर दिल के हाथों मजबूर होकर तुम्हारे तमाम गुनाह माफ़ करके तुम्हें अपना लूंगी? नहीं, बिल्कुल नहीं मिस्टर इब्तिहाज। अब देखना, मैं तुम्हारे सामने फराज आफंदी से शादी करूंगी और एक सेकंड में तुम्हें अपनी ज़िंदगी से निकाल फेंकूंगी। तुम्हें ये दिखाऊंगी कि मोहब्बत के बगैर भी रहा जा सकता है। ये जो मोहब्बत नाम का कटोरा लिए फिरते हो ना तुम, ये खाली का खाली रह जाएगा। बाय द वे, इस फ्राइडे को निकाह है मेरा फराज आफंदी से, आना ज़रूर। आखिर कभी मेरे बेस्ट फ्रेंड रह चुके हो। तंज भरी निगाहों से कहती वो वहाँ से जा चुकी थी, जबकि साकत खड़े राजा के कानों में उसका ये एक ही फिक्रा गूंज रहा था, इस फ्राइडे निकाह है मेरा फराज आफंदी से। बख्त के तख्त से यक लख्त उतारा हुआ शख्स, तूने देखा है कभी जीत के हारा हुआ शख्स? वो बहुत देर से इस बॉक्सिंग क्लब में मौजूद था, जब से उसे अबिहा की ज़बान से ये मालूम हुआ था कि इस फ्राइडे यानी फ़कत दो दिन बाद उसका निकाह है, वो भी फराज आफंदी के साथ। तब से उसका दिल इज़्तिराबी कैफियत का शिकार था। बेचैनी हद से सवा थी। वो लड़की उसकी नफ़रत में खुद अपनी ज़िंदगी बर्बाद करने जा रही थी। इस बात से बेखबर थी कि कैसा अजाब भरा रास्ता चुन रही है वो। और राजा, वो उस वक्त खुद को शदीद बेबस महसूस कर रहा था। समझ में नहीं आ रहा था कि उसे कैसे रोके ये सब करने से। सख्ती वो उस पर करना नहीं चाहता था और नरमी से वो पागल लड़की कोई बात सुनने को तैयार ना थी। उसका दिल जल रहा था। अपने अंदर की आग को कम करने के लिए ही वो बॉक्सिंग क्लब आया था।
पंचिंग बैग पर पै दर पे मुक्के बरसाते वो जैसे पागल हो रहा था। चेहरा पसीने से तर था, हाथों की उंगलियों से अब खून रिसने लगा था, लेकिन उसे तो जैसे कोई होश ही ना था। जहन में अबिहा का कहा एक ही फिक्रा बार बार गूंज रहा था, जिसमें उसने अपने निकाह की इत्तला दी थी और ये फिक्रा मुसलसल उसके इश्तियाल में इजाफा कर रहा था। रात के दो बज रहे थे। क्लब से सब लोग जा चुके थे जब बॉक्सिंग क्लब का मालिक उसके पास चला आया। अरे बस कर दो भाई, ऐसा भी क्या गुस्सा कि अपनी ही तकलीफ का एहसास नहीं तुम्हें। हालत देखो ज़रा अपनी। इसकी बात पर राजा चौंका। एक नज़र उसे देखकर अपने हाथों की जानिब निगाह दौड़ाई। पसीने से शराबोर होते हुए वो गहरे सांस भरने लगा। चंद लम्हों बाद इर्द गिर्द देखा तो क्लब खाली होने का एहसास हुआ। सामने खड़े शख्स की आंखों को और हाथों में मौजूद चाबियों को देखकर राजा समझ गया था कि अब वो क्लब बंद करना चाह रहा है। तभी पास पड़ी बोतल उठाकर एक जानिब बैठा और पानी के घूंट भरने लगा। पानी पीकर वो उठा, शर्ट पहनी और क्लब से निकल आया। रात के इस वक्त तमाम सड़कें सुनसान थीं। वो थके थके अंदाज में ढीले कदमों से फुटपाथ पर चलने लगा। ना जाने क्यों आज घर जाने का दिल नहीं चाह रहा था। वो सख्त चांद था। लोग उसे पत्थर दिल और बेहिस जैसे अलकाबात से नवाजते थे। यहाँ तक कि उसके साथ काम करने वाले लोग भी उसे संगदिल कहकर मुखातिब करते, जिसने कभी किसी लड़की की तरफ निगाह नहीं की थी। अपनी तरफ बढ़ने वाली हर लड़की की हौसला शिकनी की थी, बल्कि डपट कर रख दिया था। हाँ, वो था बेहिस, लेकिन ना जाने क्यों अबिहा के मामले में वो बेहिस नहीं हो पा रहा था। वो वाहिद लड़की थी जो उसकी कमज़ोरी बन गई थी और राजा चाह कर भी अपने दिल को उसके खिलाफ ना कर पाता। उसकी बेइतनाई, उसकी सर्द मोहरी, उसकी नफरत सब कुछ सह रहा था। वो चुपचाप अंदर ही अंदर उसकी तल्ख बातें और तनफ़ुर भरा रवैया उसे तोड़ता ज़रूर था, ज़ख्मी ज़ख्मी कर देता था, मगर वो बगैर कोई आह किए बर्दाश्त कर रहा था। लेकिन अब उसकी शादी की खबर सुनकर ना जाने क्यों वो टूटने लगा था। दिल को समझाने की बहुत कोशिश की थी, लेकिन दिल कुछ सुनने को तैयार ही न था। अगर वो किसी ऐसे इंसान को उस पर फौकियत देती जो राजा के मुकाबले आ सकता और जिसके साथ अबिहा खुश रह सकती, तो शायद दिल को समझाना कुछ आसान भी हो जाता।
वो दिल पे पत्थर रखकर उसकी खुशी की खातिर उससे जुदा हो जाता। लेकिन यहाँ यही बात तो सबसे ज़्यादा तकलीफ़ दे थी कि उसने राजा के मुकाबले में किसी को चुना भी तो किसे, राजा के कज़न को, वो जिसकी फितरत में ही लोगों को धोखा देना है, जो सिर्फ हविस का मारा एक इंसान था, जिसके नज़दीक औरत कोई इज्जत न थी, जो औरत को फ़कत एक खिलौना समझता था। दिल बहलाया और फेंक दिया। अगर अबिया की उससे शादी हो गई तो अबिया किन तकलीफ़ों से गुजरेगी, ये सोच ही राजा को सख्त अजियत में मुब्तला कर रही थी। बेबस सा बालों में हाथ फेरता वो चलता जा रहा था, जब वहाँ खाली सड़क पर एक गाड़ी आन रुकी। राजा ने सर उठाकर देखा, वो सब भी राजा की तरफ ही मुतवज्जा थे और गाड़ी रुकते ही हथियार लिए अब राजा की तरफ बढ़ रहे थे। राजा ने आंखें सुकेड़ कर उन्हें देखा। वो इनमें से किसी को भी नहीं पहचानता था, ना इनमें से किसी की उससे दुश्मनी थी। फिर भला वो यहाँ क्यों और लाठियां पकड़े उसकी तरफ क्यों बढ़ रहे थे? हैरान सा वो उन्हें देखे गया। वो लोग जो भी थे अब उसके करीब आ चुके थे। कौन हो तुम लोग? राजा ने इन बिफरे हुए सात अफराद की जानिब देखा। अगर वो इस पर हमला करते तो राजा को इन सबको पछाड़ने में पाँच मिनट भी नहीं लगने थे, लेकिन वो इस वक्त लड़ाई के मूड में नहीं था। वैसे भी जब वो जानता ही ना था कि वो हैं कौन, तो बिला वजह क्यों मारता उन्हें। इसकी बात पर सबसे आगे खड़े बनमानस की तरह दिखते खासे सेहतमंद जशी नुमा शख्स ने कहका लगाया। अपने अंदाज से वो इन सब का सरदार लगता था। तुम ये जानकर क्या करोगे कि हम कौन हैं? बस इतना जान लो कि आज तुम्हारी मौत बनकर आए हैं हम। वो अपनी मोटी भद्दी आवाज़ में गुर्राया। राजा ने आईब्रो उठाकर उसे देखा, जैसे पूछ रहा हो। सीरियसली? कहते हुए उसने शर्ट के बाजू कोनियों तक फोल्ड किए। गुस्सा उसे पहले ही बहुत था, अब ये लोग आ गए थे जलती आग में हाथ डालने, तो झुलसना तो था ही उन्हें। भड़ों के छत्ते में हाथ डालकर कोई भला कैसे बच सकता है निशाना बनने से। इस हबशी ने पीछे अपने साथियों को देखा। मारो साले को, बुलंद आवाज़ में हुक्म दिया। उसके कहने की देर थी, वो सब एक साथ राजा की तरफ बढ़े। राजा जो पहले ही चौकन्ना सा खड़ा था, उसने अपने मार्शल आर्ट्स में सीखे दाव पेच उन पर आजमाते हुए अगले चार मिनट में उनकी अच्छी खासी धुलाई की। काफ़ी दूर मौजूद एक गाड़ी में बैठा फराज आफंदी, जो अपने दानिश में खासे ताकतवर गुंडे लाया था राजा के हाथ पांव तोड़वाने के लिए, ताकि उससे अपनी बेइज्जती का बदला ले सके।
वो भी दंग सा उसे लड़ते हुए देख रहा था। उसे ये अंदाज़ा तो हो गया था कि वो गुंडे राजा का कुछ बिगाड़ नहीं सकते। तभी हाजिर दिमागी का मुजाहरा करते हुए उसने जल्दी से अपना मोबाइल निकाला और राजा की फाइटिंग की वीडियो बनाने लगा। ठीक चार मिनट बाद वो सब जो राजा के हाथ पांव तोड़ने आए थे, वो अब खुद अपनी हड्डियां तोड़वाते कराते हुए वहां से भाग निकले। वो हबशी शख्स जो पहले बड़ी भड़के मार रहा था, वो तो अपने साथियों को पिटता देखकर खुद लड़े बगैर ही सबसे पहले भाग गया था। राजा ने नफरत भरी निगाहों से उन्हें ओझल होते देखा। मुंह ही मुंह में उन्हें चंद अलकाबात से नवाजा। बालों में हाथ फेरकर गुस्से को काबू करने की कोशिश की। उनके ओझल होते ही वो भी आगे बढ़ गया। फराज अफंदी की पुरसोच नज़रें उस पर जमी थीं। कुछ तो है जिसकी पर्दादारी है। मैं यकीन से कह सकता हूँ कि तुम जो दिखते हो वो तुम हो नहीं, और जो तुम हो वो जाहिर नहीं करते। यकीनन तुम कोई आम आदमी नहीं हो, क्योंकि इतनी परफेक्ट फाइटिंग तो कोई प्रोफेशनल फाइटर ही कर सकता है। पता लगाना ही पड़ेगा कि आखिर चक्कर क्या है। वो कुछ सोचते हुए पड़पड़ा रहा था। उसका प्लान तो नाकाम हो गया था, लेकिन राजा से इंतकाम लेने का एक और रास्ता दिखाई देने लगा। वो आंखें सुकेड़े दूर जाते राजा को तक रहा था। कमांडो के SSG वक्त पर लगाकर उड़ता गया। तीन साल मजीद गुजर गए। इन तीन सालों में राजा ने तौर पर मुख्तलिफ मिशन सर अंजाम दिए, साथ ही साथ मुख्तलिफ ट्रेनिंग्स भी लेता रहा और अपने हौसले, हिम्मत और इरादे की पुख्तगी की बदौलत जल्द ही बड़े अफसरान की निगाहों में आ गया। ट्रेनिंग्स के दौरान इसकी चौकसी और फुर्ती की बदौलत कई अफसरान भी दांतों में उंगलियां दबाकर रह गए। यकीनन वो कमांडोज में एक काबिल कदर इजाफा साबित हुआ। अब तक उसने अपने किसी मिशन को भी नाकाम नहीं होने दिया था। मुश्किल से मुश्किल मराहिल को कमांडोज की ट्रेनिंग इतनी मुश्किल होती थी कि उसके कई साथी SSG भी हौसला मंदी से तय किया दरमियान में ही छोड़ जात कर भाग गए। जब उन्होंने ट्रेनिंग शुरू की तब एक हज़ार अफराद थे जो चुने गए थे, लेकिन ट्रेनिंग के दौरान कुछ सख्तियां ना झेल पाने के बायस छोड़ गए और बाकी अफराद को अफसरान ने किसी न किसी कोताही पर निकाल बाहर किया। वो सिर्फ पंद्रह बच्चे थे जिन्हें सबसे आखिरी और सबसे मुश्किल मरहला तय करना था। सामने खुला और काफ़ी बड़ा ग्राउंड था जहां दो हेलीकॉप्टर खड़े थे। वो पंद्रह अफराद अपना ज़रूरी सामान लिए इस ग्राउंड में हेलीकॉप्टर से कुछ फासले पर दो कतारों की सूरत खड़े थे। सामने उनके चीफ खड़े थे, चंद हिदायत दे रहे थे। Listen to me very carefully all gentleman, ये आखिरी मरहला है और सबसे ज़्यादा मुश्किल भी। बहुत से अफराद इस मरहले पर आकर खौफजदा होते हैं और भाग जाते हैं। आप सबसे एक बार फिर कह रहा हूँ, अगर किसी को वापस जाना है तो जा सकता है। हमें नहीं मालूम कि पंद्रह दिन बाद आप में से कौन जिंदा वापस लौटेगा और कौन नहीं। आपको तमाम गुर सिखा दिए गए हैं। जंगल में आप किसी किस्म का कोई हथियार लेकर नहीं जाएंगे। आपको अपनी बका के लिए खुद लड़ना होगा वहाँ मौजूद ख़तरनाक जंगली जानवरों से। हमें नहीं मालूम कि आप जंगल के किस हिस्से में जाएंगे। आप सबको जो नक्शे दिए गए हैं उस जंगल के, वहाँ एक जगह पर वहाँ एक जगह को मार्क किया गया है। नक्शा देखकर आपको पंद्रह दिन में उस जगह तक पहुँचना है। चंद मिनट में हम रवाना हो रहे हैं। अब आपसे मार्क की गई जगह पर ही मुलाकात होगी ठीक पंद्रह दिन बाद, और मैं आप सब जवानों को वहाँ देखना चाहूँगा। इस मरहले को तय करने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है आपकी हिम्मत। दिल मजबूत रखेंगे तो कोई रुकावट आपके रास्ते में मखल नहीं होगी, वरना सुना तो होगा ही आपने भी कि जो डर गया वो मर गया। एक बार फिर अपने बैग्स चेक करें। मैप और पानी की बोतल के अलावा कुछ नहीं होना चाहिए आपके पास। हरी अप, चीफ ने कहा तो वो सब फिर से अपने कंधों के साथ लटके छोटे बैग्स चेक करने लगे। कुछ ही मिनट्स बाद वो सब हेलीकॉप्टर की तरफ जा रहे थे, इस बात से अनजान के ना जाने वहाँ कौन लुकमा अजल बनेगा और किसकी किस्मत में वापसी होगी। निकाह का दिन आन पहुंचा था। मिर्ज़ा जमाल आफंदी के कहने पर सादगी से निकाह किया जा रहा था। सिर्फ असद शराजी के चंद करीबी जानने वाले मदऊ थे। असद शराजी मुलाजमों को हिदायत देते इधर से उधर तमाम इंतजामात देख रहे थे। खुशी से चेहरा दमक रहा था। बिलाखिर इतने सालों का इंतज़ार ख़त्म होने को था। बेशक अभी सिर्फ निकाह था, लेकिन एक मरहला तो तय हो रहा था ना। निकाह हो जाने के बाद रुखसती का ऐसा कोई ख़ास मसला भी नहीं रह जाता। अगर अबिहा को इनकी सच्चाई मालूम हो भी जाए निकाह के बाद, तो भी वो कुछ कर नहीं सकेगी। रुखसती तो ज़बरदस्ती भी करवाई जा सकती है। यही सोच उन्हें खुश रखे हुए थी।
यहाँ पर ये पार्ट इख्तिताम को पहुँचा। मज़ीद पार्ट सुनने के लिए urdunovels our pride को like कीजिए, subscribe कीजिए, share कीजिए, comment करना मत भूलिएगा।